दोस्तों, घर बनाने में बहुत ज़्यादा खर्चा लगता है, तो घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर देख लेना। घर बनाना इजी है, लेकिन तो उसका खर्चा कैसे आप कम से कम कर सकते हो, उसमें हम ना कोई कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं क्वालिटी के साथ। क्वालिटी हमने सेम रखनी है, ये नहीं है कि आप पूरी उम्र का खर्चा उस घर को बनाने में लगवा रहे हो और क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ कर दोगे, ऐसा कुछ नहीं है। सब कुछ आपके मन से करना है, लेकिन कैसे हम खर्चा बचाएंगे, क्योंकि तो आज मैं बताऊंगा क्या tips हैं, कुछ 15 से 20 बातें मैं ऐसी बताऊंगा, अगर उनको फॉलो आप करते हो तो 3 से 4 लाख रुपए आपका बचता है। अगर घर 1000 या 2000 स्क्वायर फीट का है तो उसमें ये चीजें, एक क्वालिटी भी अच्छी रहेगी और आपको बस थोड़ा दिमाग लगाना है। हमारी जो construction cost होती है दो हिस्सों में हम उसे बांटते हैं, ठीक है। एक होती है हमारे लेबर का और एक मटेरियल का। जो हमारा लेबर रहता है, लेबर का खर्चा वो 25% हमारा टोटल कंस्ट्रक्शन पे रहता है, 25%, ठीक है। लगा लो हमारा 1000 स्क्वायर फीट का घर है तो हमारा कुछ अगर 17 लाख लग रहा है, उसका 25% हमारा लेबर का खर्चा जाएगा। लेबर का खर्चा तो हम कम नहीं कर सकते। क्यों नहीं कम कर सकते? क्योंकि वो रेट्स जो हैं उसमें थोड़ा बहुत बचाया जा सकता है, ज़्यादा नहीं। मटेरियल जो मेन खर्चा हम बचाते हैं वो बचाते हैं हम मटेरियल में। मटेरियल में कैसे बचाते हैं, मैं शुरू से स्टार्ट करता हूं, आपको समझाता हूं। हम एक प्लॉट लेते हैं, कोई भी एक प्लॉट, ये बेसिक पॉइंट है, सबको पता होता है। अगर प्लॉट हमारा सिंपल है, स्क्वायर शेप का है, रेक्टेंगल शेप का है, तो हमारा जो खर्चा होता है थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि हमें जो शेप्स देनी है वो अच्छे प्रॉपर से दे सकते हैं और एक अच्छा घर बन जाता है सिंपल प्रोसीजर के साथ। लेकिन अगर हमारा कुछ टेढ़ा मेढ़ा एरिया है तो उसमें हमें थोड़ा आ, करना पड़ता है, दिक्कत उसमें हमें आती है, वो खर्चा हमारा बढ़ जाता है। तो हमेशा आपको ध्यान देना है कि जो आपका प्लॉट हो वो सिंपल शेप का हो। ये आपने काफी वीडियोस देखी होंगी, ये बात हुई हुई है। अब इसी में बात निकल के आती है कि लोग क्या करते हैं, घर का जब कंस्ट्रक्शन करवाते हैं, आर्किटेक्ट और ना किसी इंजीनियर को हायर करते हैं। मतलब आपको जब भी घर की कंस्ट्रक्शन करवानी है उसमें हमारा खर्चा कुछ बीस हजार रुपये आता है। अगर आप अच्छा आर्किटेक्ट भी हायर करते हो अपने घर के प्लान के लिए, आपकी स्ट्रक्चर डिटेल के लिए, तो बीस पच्चीस हजार रुपये उसमें लगने वाला है। लेकिन वो जो बीस पच्चीस हजार रुपये लग रहा है वो आपका आगे जाके 60 से सत्तर हजार, अस्सी हजार बचाता है, क्योंकि आपका जो चेंजेस होती है ना वो आपको ऑन द स्पॉट नहीं होती है। और बाद में जब आपके घर की कंस्ट्रक्शन हो जाती है, ये जो बीस पच्चीस हजार आपने बचाया होता है, ये आपको तब सोच आती है, यार यहाँ पे बाथरूम नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे किचन होनी चाहिए थी, यहाँ पे ये एरिया खाली नहीं होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए। जब आप प्लान बनाते हो तो आपको दो तीन रिवीजन, आर्किटेक्ट कहता है कि आप दो तीन रिवीजन करिए, आप जब तक सेटिस्फाइड नहीं होंगे हम आपको प्लान देंगे। तो जब आपको पूरा हो जाता है, क्योंकि आपके माइंड में एक पूरा बन जाता है प्रिंट कि मेरा कुछ इस तरीके से घर दिखने वाला है, बनने वाला है, तो उससे क्या होता है, उसका एक, एक तो आपका घर अच्छे से बनता है और पूरी एरिया आपका यूटिलाइज होता है, और आपका जो लास्ट मिनट तोड़ फोड़ होती है वो खर्चा बच जाता है। इसमें हमारा खर्चा बच गया दस से बीस हजार रुपये हम पकड़ के चलते हैं, इसमें हमारा खर्चा बच गया। नेक्स्ट चीज जो होती है वो होती है कि हमारा जो लेबर रेट है, ठीक है, हम घर की कंस्ट्रक्शन करना स्टार्ट करते हैं तो हमारी छत के हिसाब से वो जो ठेकेदार होता है वो बोलता है कि आपकी जितनी भी छत होगी उसको मेजरमेंट किया जाएगा, उस हिसाब से आपका रेट बनेगा। तो उसी दौरान कंस्ट्रक्शन के दौरान गैलरीज निकाली जाती है। गैलरी निकाली जाती है दो से तीन फीट की गैलरी, उसका कुछ काम नहीं रहता। जैसे आप सामने ये गैलरी देख रहे हो, इसके आगे कंस्ट्रक्शन हो गई है, जहाँ कंस्ट्रक्शन नहीं भी हुई है ना आप यहाँ बैठ सकते हो, ना कुछ यहाँ काम आती है। जो ये सामने गैलरी है ना, ये हमने घर, मेरे खुद का घर है, कंस्ट्रक्ट करवाई थी, किसी काम की नहीं है। इवन यहाँ हम जाते नहीं है, आप महीने हो जाते हैं यहाँ जाए हुए। तो मेरे ख्याल में गैलरी कम कर दो, क्योंकि गैलरी जैसे कम करोगे तो वो जो हमारा construction cost है वो डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि वो ठेकेदार क्या करता है, जो गैलरी होती है, जो स्लैब होती है, उसको मेजर करता है। गैलरी में हमारा देखो, अगर ये कुछ पचास स्क्वायर फीट बन गया तो इसी में हमारा दस से बीस हजार रुपये खर्चा बन गया। वो फ्री का उसको जा रहा है, कुछ ना इसके ऊपर स्ट्रक्चर बन रहा है, ना उसको बनाने में कुछ ज्यादा इसमें परेशानी हुई, उसको बस शटरिंग थोड़ी बढ़ानी थी, स्लैब डाल देनी थी। लेकिन जो हमारी बाकी स्लैब है उसमें कमरे आ रहे हैं, उसमें वो आ रहा है, तो उसका खर्चा हमारा मतलब ये होता है कि वो हमने जो खर्चा किया वो एक्सेप्टेबल है। नेक्स्ट चीज होती है जो दीवारें होती हैं उसकी थिकनेस भी मैटर करती है। अगर जो बाहर की दीवारें हैं, आप नौ इंच की दीवारें रखो, बाहर की हमें मोस्टली नौ इंच की दीवारें रखनी होती है। हम फ्रेम स्ट्रक्चर बना रहे हैं, कोई लोड बेरिंग स्ट्रक्चर नहीं है कि दीवारों पे है। जहां फ्रेम स्ट्रक्चर होता है हमारा कॉलम बीम है जो लोड डिस्ट्रीब्यूट करेगा, दीवारों का इतना काम वहां नहीं होता है। तो वहां पे बाहर की नौ इंच की दीवारें दो, अंदर की आप चार पांच छह इंच की आप दीवार दे दो, कोई दिक्कत उसमें नहीं है, क्योंकि हमें पार्टीशन करनी है सिर्फ, उसमें लोड डिस्ट्रीब्यूट के लिए हम दीवारों को यूज नहीं कर रहे हैं। तो जब हम पार्टीशन कर रहे हैं तो हम अगर उधर जहां जरूरत नहीं है नौ इंच दीवार की, तो वहां हमें छह इंच दीवार देनी होगी, ठीक है ना, वो अच्छी चीज है। नेक्स्ट चीज आपको जो करना है, आपका प्लॉट है लगा लो हजार स्क्वायर फीट का प्लॉट, तो जो आपको कंस्ट्रक्शन करवानी है, जब आपको इस हिसाब से करवानी है कि जो हजार स्क्वायर फीट है, आप डुप्लेक्स के साथ मोस्टली जाइए। डुप्लेक्स के साथ क्यों मैं बोल रहा हूं, हजार स्क्वायर फीट एरिया है, 600 स्क्वायर फीट पे आप घर बनाओ, डुप्लेक्स बना लो। जैसे हम सोच रहे थे कि ग्राउंड फ्लोर पे ही घर बनाएंगे, ऊपर हम कुछ नहीं बनाने वाले। अगर हम ग्राउंड फ्लोर पे ही घर बनाते हैं, जो हमारा फाउंडेशन का खर्चा होता है, फुटिंग, प्लिंथ बीम, उसमें खर्चा बहुत ज्यादा जाता है हमारा। वो खर्चा हमारा बच जाएगा। कैसे? जैसे हमने छह सौ स्क्वायर फीट पे घर बनाया, जो नीचे हमने कमरे बनाने वाले थे वो ऊपर बना रहे। एक तो हमारा घर उसमें एलिवेशन अच्छी दिखेगी, डुप्लेक्स अच्छा दिखेगा। दूसरा हमारा फाउंडेशन का खर्चा बच गया ऊपर, क्योंकि हमें फाउंडेशन देनी नहीं है, जो कॉलम जा रहा है उसे भी हम घर बना रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैं क्या बोल रहा हूं समझ रहे हो ना आप। आपको फाउंडेशन का खर्चा कम करना है तो अगर जो आप ग्राउंड फ्लोर बना रहे थे सिंपल, तो आप डुप्लेक्स के साथ चले जाओ, डुप्लेक्स में थोड़ा खर्चा आपका मैनेजेबल हो जाता है और आपका घर अच्छा भी दिखेगा, क्योंकि आगे लॉन वगैरह बना लो। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इसको जरूर अपनाना। नेक्स्ट चीज जो होती है वो होती है जो हमारे विंडो डोर फ्रेम्स होते हैं, इनमें हम एमएस का यूज करते हैं, आयरन जो आता है एमएस का होता है, वुडन का होता है। एमएस और आयरन जब आप यूज करते हो तो खर्चा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि लोहे का रेट 100 से ऊपर है, 110 105 ऐसे रेट पर केजी के हिसाब से आपको फ्रेम मिलेगा। वैसे ही हमारा लकड़ी लकड़ी भी वही हाल है, 100 150 ऐसे फ्रेम है।
आप जाइए यूपीवीसी एल्यूमिनियम की तरफ। अगर यूपीवीसी और एल्यूमिनियम के आप फ्रेम यूज करते हो, मेरे मेरे ख्याल में जो विंडोज हैं आपको एल्यूमिनियम के साथ या यूपीवीसी के साथ जाओ, बहुत अच्छी भी दिखती हैं, एडवांटेजेस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। विंडो जो वुडन के आप लगाओगे, बीच में एमएस फ्रेम लगा रहे हो, बहुत खर्चा इसमें, बहुत ज़्यादा खर्चा, मैं बोलता हूँ डबल खर्चा पड़ता है अगर आप एल्यूमिनियम और यूपीवीसी का यूज़ करते हो। तो इसके साथ जाओ, जो फ्रेम हो गया आपके आ, डोर के, तो वुडन के साथ मत जाओ, वुडन के थोड़े कॉस्टली पड़ते हैं। आप एमएस जाओ, जहाँ आप यूज़ कर लो, कंक्रीट के भी बने आते हैं, लेकिन उसमें आपको ग्रेड यूज़ कर देख लेना कि ग्रेड कौन सा यूज़ किया एमएस जो आप कंक्रीट के यूज़ करने जा रहे हो, तो आप उसमें एमएस के साथ जा सकते हो, वो थोड़ा सस्ता पड़ता है वुडन से, ठीक है। ये चीज़ भी आपको ध्यान देना देना। नेक्स्ट चीज़ जो आपको ध्यान देनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो, आपने ठेकेदार हायर कर लिया, पहले तो रेट पता कर लो, हर जगह रेट पता कर लो कि ये क्या रेट ले रहा है, ये क्या रेट ले रहा है, इसकी क्वालिटी कैसी है इस रेट में। कुछ ठेकेदार होते हैं कम रेट में काम शुरू कर देंगे लेकिन क्वालिटी नहीं होगी। ऐसा ठेकेदार ढूंढना है, उसके पहले काम देखने, चार पांच काम देख लो उसने किस रेट में किए हैं और क्या क्वालिटी उसने दी है। जैसे ही हम चूज करेंगे, कर लिए चूज, उसके बाद एग्रीमेंट कर लो। अगर आप एग्रीमेंट नहीं करते हो, लोग बहुत फंसते हैं यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट और उसका एग्रीमेंट कर लेने कि हम ये क्वालिटी के, मैंने एक वीडियो डाली थी एग्रीमेंट की, लोगों को पता नहीं देखी नहीं, पसंद नहीं है, तीन चार हज़ार व्यूज उस पर हैं, लेकिन वो इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो थी ना, मेरे ख्याल में जो घर की कंस्ट्रक्शन या सिविल इंजीनियर उन हर को हर किसी को वो देखनी चाहिए थी कि हमें एग्रीमेंट कर लेने कि हमें कौन सा सीमेंट, कौन सा मटीरियल, कितनी हमारे एरिया हो रहा है, कितनी गैलरी बन रही है। अगर पहले हमने प्लान के हिसाब से डिसाइड कर लिया कि हमारा इतना एरिया हो रहा है, तो कॉन्ट्रैक्टर कभी भी आपके साथ ये धोखाधड़ी नहीं करेगा कि सर इतना स्क्वायर फीट एरिया हो रहा है, बाद में वो बोलेगा। पहले ही मेजरमेंट कर लो जो आपका प्लान होगा। आप अपने आर्किटेक्ट आप हायर कर रहे हो शुरू में बीस पच्चीस हजार दे रहे हो, उसको ही बोलो कि सर एरिया नापना, ये कितना एरिया हो रहा है, कि कितनी हमारी स्लैब बन रही है, दो दो हजार स्क्वायर फीट, ठीक है। तो ठेकेदार को बोलो कि दो हजार स्क्वायर फीट है, इसके आप पंद्रह सौ रेट करो, दो हजार स्क्वायर फीट इंटू पंद्रह सौ करो, जो बिल बनता है उस हिसाब से हम पैसे देंगे। लेकिन होता क्या है, पहले रेट फिक्स हो जाता है, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट हम रेट दे रहे हैं और एरिया नहीं नापा जाता, एरिया लास्ट में नापते हैं, एरिया वो लास्ट में गैलरी निकाल रहे हैं, कोई कुछ ऐसे काउंट कर रहा है, तो वो वो वहां पे आपको फंसा देगा। आपने भले उससे रेट किया तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, लेकिन वो सोलह सौ, सत्रह सौ स्क्वायर फीट के हिसाब से रेट बना देगा, आपको पता नहीं चलेगा। ये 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 बहुत टैक्टिक्स होती है जो पुराने ठेकेदार होते हैं, इसमें फंसाते हैं। तो पहले ही एग्रीमेंट करो, पहले ही एरिया नाप लो, सब चीज कर लो कि आपको फाइनल हो गया बीस लाख रुपया हमारा इस घर की कंस्ट्रक्शन में लगने वाला है विद मटेरियल, ये ये मटेरियल यूज होने वाला है, तो वहां पे आपका खर्चा बच जाता है। ये बहुत चीज इंपॉर्टेंट चीज होती है, ठीक है। और जो डोर आप यूज करने जा रहे हो, आप बाथरूम वगैरह के लिए यूपीवीसी के डोर यूज करो। आप जो लकड़ी के फ्रेम बड़े बड़े डोर्स बनते हैं ना, मेन डोर, वो मत बनाओ यार, फ्लश डोर यूज करो। आजकल मार्केट से अच्छी कंपनी के ग्रीन प्लाई के चार चार पाँच पाँच हजार रुपए के डोर बने बनाए जाते हैं। तो ऐसे अगर खुद का एक घर फ्लश डोर बनाने जाओगे या लकड़ी का डोर बनाने जाओगे, दस दस बारह बारह हजार लग जाता है। तो ये चीज पे भी ध्यान देना होता है।
और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो खर्चा हमारा बचता है वो बचता है हमारा सेप्टिक टैंक। जो हम सेप्टिक टैंक यूज़ करते हैं उसकी इतनी, मेरे जो जो नॉर्थ का एरिया ना, यहाँ सेप्टिक टैंक इस हिसाब से बनाए जाते हैं जैसे वो ताजमहल बना रहे होते हैं ना, उसमें इतना खर्चा करते हैं। बाहर में ब्रिक वर्क होता है, पीछे में आरसीसी, बीच में स्टील यूज किया गया है, नीचे राफ्ट फाउंडेशन की जा रही है, मतलब उसमें सोने के लिए ऐसे ऐसे कंस्ट्रक्शन। उसमें जो मैं अगर बताऊं आपको, जो सेप्टिक टैंक बनाना यहाँ उपलब्ध भी नहीं है। प्री कास्ट सेप्टिक टैंक आते हैं, मतलब सर्कुलर आते हैं, स्क्वेयर आते हैं, तो उनको यूज़ करो यार। आपकी अगर जो फैमिली है, आजकल लोग जॉइंट फैमिली में तो है नहीं, सिंगल फैमिली है, ज़्यादा से ज़्यादा छः या सात आदमी होंगे, तो जो छोटा अगर आप यूज़ करते हो तो वो भी आपके घर में अच्छे से परफॉर्म करेगा। तो जो खर्चा आप लाखों लगा रहे हो ये बनाने में प्री सेप्टिक टैंक आरसीसी का, ब्रिक वर्क का, तो प्री कास्ट उसके लिए यूज़ करो। अगर प्री कास्ट यूज़ नहीं करना है तो सिंपल जितना खर्चा आप सेप्टिक टैंक में बचा सकते हो उतना बचाइए, क्योंकि इसमें खर्चा बहुत ज़्यादा चला जाता है। ये चीज़। बाकी जो एलिवेशन, जब आप आर्किटेक्ट के पास जा रहे हो, जो घर की कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, एलिवेशन में इतना खर्चा मत करो। जो ऑफसेट्स निकलते हैं बाहर, मतलब कहीं पे स्केयर बनाया हुआ है, कहीं पे बीम दिए हुए हैं, ऐसा जरूरत नहीं है ना। आप ड्यूप्लेक्स बना रहे हो, जो जिस हिसाब से आपके रूम जा रहे हैं उसी हिसाब से आप उसकी शेप दोगे जब, ठीक है, तो आपका घर ऐसे ही सुंदर दिखेगा। क्योंकि बाहर से दिखाना कुछ नहीं है, इंटीरियर पे उतना खर्चा जो बाहर आप करने के जा रहे हो, इंटीरियर पे खर्चा करो, क्योंकि एलिवेशन में एक तो प्लास्टर वाला काफी खर्चा लेता है। जो आपने शेप दी होगी ना, वो बोलेगा इसको मैं डबल स्क्वायर फीट में लूंगा भाई, इसमें प्लास्टर में मेरे को धार बनाने में टाइम लग रहा है। प्लास्टर वाला ज्यादा खर्चा लेगा, लेबर का खर्चा बहुत जाता है, शटरिंग, उसके लिए कभी कभी आपको स्टील के फ्रेम बनाने पड़ते हैं, तो वो खर्चा बहुत ज्यादा जाता है। क्योंकि अगर आप खर्चा डिक्रीज करने का सोच रहे हो तो इसके साथ मत जाओ, एलिवेशन के साथ। जिनको खर्चे की कोई पड़े ही नहीं है तो वो एलिवेशन बनाओ, दूसरों को देख के मत चलो, अपना देखो अच्छा रहेगा। पैरापिट जो रहती है आपकी, पैरापिट आप सिंपल बनाइए, मेरे ख्याल में पैरापिट के पिलर दीजिए, बीच में जो एमएस की पाइप्स आती हैं वो डालिए, या कुछ ऐसा सिंपल फ्रेम बनाइए जो इजी हो जाता है। जो स्टेयर केस होती है वो सिंपल स्टेयर केस रखिए जितना पॉसिबल हो। उसमें आप क्या करो, मतलब जो चेन लिंक आती है उसको मत बनाइए, उसका कुछ फंड नहीं है। इंटीरियर अंदर में है तो बनाइए, जैसे सामने बनाइए, इसका कोई क्या फन है, कुछ नहीं है, बाहर दिख रही है कोई बेकार दिख रही है, जगह भी यूटिलाइज नहीं कर सकते। तो ये मेरे ख्याल में ये चीज़ को ध्यान रखना। नेक्स्ट जो आपको मटेरियल का, जैसे मैंने कहा था पचहत्तर परसेंट हमारी घर की कंस्ट्रक्शन में मटीरियल लगता है, तो मटीरियल पे हम खर्चा कैसे बचाएंगे? मटेरियल पे हम खर्चा बता, बचाते हैं अपने लोकल एरिया से मटेरियल लेते हैं। लोकल एरिया का ये नहीं है कि क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो, एडिडास का शूज़ लो और एक लोकल कंपनी का शूज़ लो, चलेगा सेम, थोड़ा देखने में उसके होगा, लेकिन वो दिख, दिखने में, देखो दिखने में भी आजकल लोकल मटेरियल बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया, क्योंकि जो चीज़ें पुरानी बनती आ रही हैं कंपनी की, आजकल नई कंपनी से उस चीज़ को अडॉप्ट कर रही है, उसी तरीके से वही क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी के साथ चीज़ें बना रही है। तो आपको लोकल एरिया में मटेरियल का पूरा पता करना है, फिर उसको लेना है। ये नहीं मैं बोल रहा कि डबल जो एसीसी सीमेंट है उसकी जगह बीसीसी सीमेंट ले लो, कोई जिसका कोई अता पता नहीं है, लेकिन जो कुछ कंपनी अच्छी है, लोकल अच्छा ब्रांड बना रही है, धीरे धीरे इंक्रीज कर रही हैं, क्योंकि जो बड़ी कंपनीज है मटेरियल तो वही यूज़ कर रही हैं, क्वालिटी वही यूज़ कर रही हैं। वो जो आपसे खर्चा ले रही हैं वो किस चीज़ का खर्चा ले रही हैं, वो ले रही हैं जो उसको मार्केटिंग में खर्चा हो रहा है ना, वो खर्चा आपसे ले रहे हैं। तो ये चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना, कभी ब्रांड के साथ मत जाना, क्वालिटी के साथ जाना। वो क्वालिटी चेक हो जाती है, पता चल जाता है, प्रोडक्ट पे पूरी डिस्क्रिप्शन होती है, एप्लीकेशन होती है, उससे आइडिया लग जाता है। बस आपको थोड़ा रिसर्च करना पड़ता है चीज़ के लिए, तो ये रिसर्च जरूर कर लेना। और आपकी जो फ्लोरिंग है वहाँ टाइल यूज़ करिए, मार्बल के साथ मेरे ख्याल में नहीं जाओ, टाइल के साथ यूज जाओ। आजकल पीवीसी शीट्स आ रही हैं, पीवीसी शीट्स यूज करो। सीमेंट जो लेते हो लेते हो दो टाइप का सीमेंट लो, प्लास्टर के लिए आप पीपीसी सीमेंट लो क्योंकि वो सस्ता रहता है, दस बीस रुपए भी वहां बच रहे हैं, बहुत अच्छा है। और जो आप स्लैब के लिए यूज ले रहे हो ओपीसी सीमेंट लो। और एक मैंने आजकल ट्रेंड देखा क्या चल रहा है, जो वाटर प्रूफिंग सीमेंट चल रहा है, भाई साठ रुपए महंगा है वो सिंपल सीमेंट से, उसमें वाटर प्रूफिंग का कुछ लेना देना नहीं है भाई, कुछ नहीं होता है। अगर प्रॉपर से आप कंपैक्शन वाइब्रेटर यूज नहीं कर रहे हो, प्रॉपर से कवर यूज नहीं कर रहे हो, प्रॉपर से आपकी शटरिंग नहीं है, सेटलमेंट नहीं हो रही है, तो आपका सीमेंट, ये चीजें अगर आप अच्छे से कर लोगे, आप सिंपल सीमेंट लो, जो हमारा ओपीसी 53 ग्रेड लो, अच्छा ग्रेड लो, ठीक है, चार सौ दस रुपए का, चार सौ रुपए का बैग मिल रहा है, वो अच्छे से कर लो, उसके ऊपर वाटर प्रूफिंग करवा लो यार कुछ अच्छी सी। वो जो साठ रुपए आपने सीमेंट पे खर्चा किया था ना, वो आपको दस से बीस रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से वाटर प्रूफिंग करके देगा, अच्छी सी और अच्छी भी दिखेगी। ये चीज भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी, इसको भी ध्यान में रख के ही करना।
डिजाइन उसको बोलो हमें चाहिए सिंपल, हमें बचाना है खर्चा। और खर्चा कैसे बचाए, अगर बाई चांस सिविल इंजीनियर तो जानते होंगे, आर्किटेक्ट जानते होंगे कैसे बचाना है, लेकिन अगर उसको नहीं पता है, उसको बोलो मेरे को चेन स्टेयर की जरूरत नहीं है। जो चेन स्टेयर रहती है जिसमें वो टप्पेदार सीढ़ी होती है, वो खर्चा लेती है क्योंकि उसमें सरिया बहुत जाता है, लेबर बहुत जाती है, आजकल ट्रेंड वो चला है, तो उसमें खर्चा जाता है, दिखने में वो इतनी ज़्यादा, मतलब मिडिल क्लास फैमिली उस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं जो किसमें विलास में या बंगलों में होती है, वो उसकी हमारे घर पे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वो सीढ़ी देनी है तो आपको उसी हिसाब से आपकी लॉबी रहेगी, उस हिसाब से वो सीढ़ी उतनी जगह लेगी, तो ऐसे देके कोई फायदा नहीं है, फालतू खर्चा है, वो फालतू खर्चा हटा दो। जहां आर्च शेप बन रही है, कुछ आर्च देने की जरूरत नहीं है, सिंपल दो यार। जहां कुछ सर्कुलर शेप है, जितनी डिफिकल्ट शेप बनाओगे उतनी लेबर लगती है, उतना टाइम लगता है। और कॉलम जो रहेंगे, आप क्या करो, जितना जिस साइज की आपकी दीवार है, बाकी डिजाइन आपका आर्किटेक्ट सिविल इंजीनियरिंग कर लेगा, लेकिन जिस साइज की आपकी दीवार है उसी का दो, ना सर्कुलर देने की जरूरत है, ना बड़े रेक्टेंगुलर, ना कॉलम। ये चीज मतलब कॉम्प्लिकेटेड डिजाइन आपको अवॉइड करना है। जो बाहर एलिवेशन दी होती हैं, मतलब बीम निकाला हुआ है, फिर शेप आर्च दी हुई है, तो इसमें खर्चा जाता है, इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। जो खर्चा आपको करना है अपने इंटीरियर पे करो, दूसरों को दिखा के कुछ नहीं है। एलिवेशन दो, कुछ एलिवेशन सस्ती होती है, सिंपल एलिवेशन होती है, जो स्क्वायर होगी, रेक्टेंगुलर शेप की जो एलिवेशन होगी, वैसे दोगे तो खर्चा कम होता है, ये चीज भी ध्यान रखना। अगर आपके पास है 2000 स्क्वायर फीट और आप सोच रहे हो मैं क्या करूंगा, नीचे ही 2000 स्क्वायर फीट का बना दूंगा, अगर डुप्लेक्स नहीं जाऊंगा, 2000 स्क्वायर फीट अगर जगह है, मैं बोलता हूं 1000 स्क्वायर फीट पे घर बनाओ, बाकी लॉन के लिए रखो, अच्छा भी दिखेगा। दूसरी चीज, इसमें खर्चा कैसे बचेगा? खर्चा इसमें ऐसे बचेगा, अगर 2000 स्क्वायर फीट की जगह है, 1000 स्क्वायर फीट में आप बना रहे हो, एक तो जहाँ एक्सकवेशन का, खुदाई का खर्चा, क्योंकि पूरे में आपको फुटिंग प्लिंथ देना पड़ेगा, तो वो हम जब हज़ार स्क्वायर फीट पे चले गए तो फुटिंग प्लिंथ का खर्चा निकल गया। ना हमें खुदाई का पैसा देना है, ना फुटिंग का देना है, ना प्लिंथ बीम का देना है। वो खर्चा जब बचेगा हम डुप्लेक्स बनाएंगे और डुप्लेक्स में अच्छा भी दिखता है। तो आपके पास अगर ज़्यादा जगह है तो उसको क्या करो, डबल डुप्लेक्स कर दो, सिंगल स्टोरी के बीच मत रहो, डुप्लेक्स में आपका काफी खर्चा बचता है, ये चीज ध्यान रखना। आप सबको पता है घर की कंस्ट्रक्शन में हमारा 25 से 30 परसेंट किसका लेबर का खर्चा होता होता है और दूसरा होता है सत्तर परसेंट। लेबर में हम कम पैसा बचा सकते हैं। सबसे ज्यादा घर की construction cost अगर डिक्रीज करनी है, रिड्यूस करनी है, तो वो मटेरियल आपका करवाता है। कैसे, मैं समझाता हूं। देखो, अगर स्टील ब्रांड के साथ जाओगे, टाटा के साथ जाओगे, सेल के साथ जाओगे या किसी दूसरे विजैक बड़े बड़े ब्रांड के साथ जाओगे, वो ब्रांडिंग का पैसा आपसे लेंगे, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको क्योंकि आपको घर बनाना है यार, एक स्टोरी, दो स्टोरी, तीन स्टोरी, उसमें इतना ना आपको विंड फोर्सेस का डर है, ना आपको अर्थक्वेक का डर है, क्योंकि तीन स्टोरी में अगर कॉलम बीम वगैरह प्रोवाइड किया है, फाउंडेशन किया है, कोई उसमें दिक्कत नहीं आने वाली। तो आपको करना क्या है, आपका जो भी लोकल ब्रांड का सरिया है वहां उसको लो, क्योंकि लोकल ब्रांड ये तो नहीं है कि वो घर से कोई मिट्टी निकाल रहे हैं उससे सरिया बना रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वो सरिया भी प्रॉपर आईएसओ वेरीफाइड, ये देखना है कि आईएसओ में वेरीफाइड होना चाहिए, उस पर लिखा होना चाहिए सरिया पे आईएसओ। अगर वो लिख दिया है बहुत पूरे हो गया, क्योंकि उन्होंने रूल फॉलो किया, आईएस कोड जैसे बोलता है वैसे सरिया बनाओ, क्योंकि वो छोटी कंपनी है, ब्रांडिंग में इतना खर्चा नहीं लगा रही है, वो उसमें पैसा बचा के आपको सस्ता सरिया दे रही है कि आप ही उसकी मार्केटिंग हो जाओ। तो आपको क्या करना है, लोकल ब्रांड लेना है, बस उसमें यह ध्यान रखना है कि फाइव हंड्रेड डी हो, फाइव हंड्रेड डी है वो सरिया यूज करो, उसमें ही आपका चालीस से पचास हजार बच जाएगा। अगर ब्रांडेड सरिया लोगे वो चालीस से पचास हजार लगने वाला है, क्योंकि ब्रांडेड सरिया आपको मिलेगा अस्सी नब्बे रुपए किलो, दूसरा सरिया आपको मिल जाएगा साठ से सत्तर रुपए किलो, तो बड़ा पैसा उसमें बचता है। अगला मटेरियल की अगर हम बात कर रहे हैं तो सीमेंट, उसमें सीमेंट भी बहुत रोल अदा करता है। अगर ओपीसी और पीपीसी सीमेंट दोनों में डिफरेंस बहुत ज्यादा है, लेकिन दस रुपए बीस रुपए बचते हैं। अगर आप अपने घर में पीपीसी सीमेंट यूज करते हो, पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट, और वो सीमेंट मैं बोलता हूं ओपीसी से भी अच्छा है, तो आपको क्या करना है, जब सीमेंट लेने जाना है तो पीपीसी सीमेंट लो, भले प्लास्टर कराना है, कंक्रीट स्लैब करानी है, फुटिंग करनी है, पीपीसी सीमेंट लो, पोर्टलैंड पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट, और उसको बल्क बल्क में उठाओ। बल्क में इन द सेंस अगर हज़ार स्क्वायर फीट का घर है, आपको पता है 300-400 बैग हमारे लगने वाले हैं, तो आप क्या करो, उस बंदे को पहले ही पैसे दे दो, भाई ये रहे 500 बैग के हमारे पैसे, भले मैं अभी 100 बैग लेके जा रहा हूं, लेकिन 500 बैग मैं इसी रेट में लेके जाऊंगा, क्योंकि मैं तेरे को पैसे दे रहा हूं भाई पूरे, ठीक है। और इस एक साथ बल्क में ले आओगे तो तीन महीने के बाद थोड़ा सीमेंट खराब होने लग पड़ता है, तो आपको थोड़ा थोड़ा लाना है। 200 बैग उससे ले आओ, उससे कंस्ट्रक्शन करवा लो, फिर 200 लगाओ, फिर 100 ले आओ, मतलब एक साथ बल्क में क्वांटिटी उठाओगे तो आपका सीमेंट आपको 10 से 20 रुपए सस्ता पड़ता है। और पीपीसी ऐसे भी सस्ता है तो 20 से 30 रुपए हो गए। और अगर जहां हमारे 500 बैग लगने वाले हैं तो वहां आप, आपका बहुत पैसा बच रहा है। देख रहे हो ना, 20 से 30 हज़ार रुपये वहां बच रहा है। सैंड की अगर बात करें, मटेरियल की बात हो रही है, तो सैंड आपको क्या करनी है, लोकल रिवर की जो सैंड है वो कॉस्टली होती है, अच्छी सैंड होती है, वो आपको प्लास्टर के लिए यूज करनी है। एम सैंड जो होती है, जो क्रशर से सैंड आती है, वो जो आर्टिफिशियल बनती है, वो एम सैंड उसे बोलते हैं हम, वो आप कंक्रीट में यूज करो। कंक्रीट में यूज करोगे कोई दिक्कत उसमें नहीं आएगी। फिर टाइल अगर आपके अपने घर में लगानी है, क्योंकि फिनिशिंग में खर्चा होता है, अगर नॉन ब्रांडेड टाइल लगाओगे तो वो आपको 10 से 20 रुपया पर स्क्वायर फीट सस्ती मिलेगी। कजारिया की लोगे वो 50 रुपये पर स्क्वायर फीट मिलेगी। अगर लोकल कोई ब्रांड पकड़ते हो वो आपको 40 रुपये पर स्क्वायर फीट मिलेगा, तो वहां खर्चा बच जाएगा। और जब टाइल लगवा रहे होंगे तो पूरे घर में सेम टाइल लगवाना, अलग अलग कलर की टाइल लगाओगे वो खर्चा 20 से 30 हजार रुपये बढ़ जाएगा। एक सिंपल एक जैसा सबके लिए पूरे घर के लिए टाइल लो, वो अच्छी भी दिखती है, कोई दिक्कत उसमें नहीं रहती है। फिर जब विंडो लगवाने जाओगे, विंडो आपको क्या करना है, या तो पीवीसी की लगवाओ या एल्युमिनियम की लगवाओ, दोनों बहुत अच्छी दिखती हैं, बहुत सारे कलर मिलते हैं, ब्रांडेड मतलब हर चीज उसमें है, और वुड से सस्ती है लगाना, उसका लेबर कॉस्ट सस्ता पड़ता है, बहुत ज्यादा सस्ती पड़ती है। लकड़ी की तरफ, एमएस की तरफ मत भागो, बहुत खर्चा बढ़ता है। आप क्या करो, एल्युमिनियम या पीवीसी की यूज करो, बहुत अच्छी है। वैसे ही इसमें डोर जब लगाओगे वो भी पीवीसी के यूज करो, आपके किचन हो गए, आपके बाथरूम हो गए, वहां पीवीसी के मेन डोर रेडीमेड बना के लगवाओ बोर्ड का, वो 7 से 8 हज़ार रुपये में मिल जाएगा। घर पे बनाओगे, लकड़ी लोगे, वो बहुत कॉस्टली पड़ता है। एक दो डोर रखो जो आप लकड़ी का बनाओ, मतलब वो भी रेडीमेड लो, बड़े बोर्ड का बना हुआ, लेकिन बाकी आपको पीवीसी या एल्युमिनियम के लगाना है। जब पेंट और पुट्टी की बात आती है तो पेंट और पुट्टी में कैसे पैसा आप बचाओगे, आपको क्या करना है, पेंट पुट्टी में पुट्टी मरवानी है मरवाओ, कोई दिक्कत नहीं है। पुट्टी का एक कोट मरवा लो, उसके ऊपर प्राइमर लगवा लो, तो आपका उसमें भी खर्चा बच जाएगा।
अगली बेसिक चीज़ है, आपको अपने घर की हाइट उतनी रखनी है जितनी ज़रूरत है। 9 से 10 फुट रखो, बहुत है, कुछ दिक्कत उसमें नहीं है। आप 9 फुट भी रख सकते हो, एक एक ईंट भी अगर बढ़ाओगे तो गिनो कितनी ज़्यादा ईंटें लगेंगी, तो वो पैसा भी हमारा बचता है। फिर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कॉन्ट्रैक्टर को जब भी हायर करना है आपको, आपको कौन सा कॉन्ट्रैक्टर हायर करना है, लेबर कॉन्ट्रैक्टर, मतलब लेबर उसकी होगी, मटेरियल आपका होगा। जब ये करोगे आपका 100 से 200 रुपया पर स्क्वायर फीट बचता है, मतलब 2 से 3, मतलब ए, पकड़ के रखो 1 से 2 लाख रुपए सीधा सीधा बच जाएगा अगर आप क्या करोगे, लेबर कॉन्ट्रैक्टर हायर करोगे। विद मटेरियल अगर कॉन्ट्रैक्टर हायर कर रहे हो तो उसमें आपको पकड़ लो 2 से 3 लाख रुपया एक्स्ट्रा लगेगा घर बनाने में, जो नॉर्मल लगता है। और इस समय लेबर रेट आपको पता है क्या चल रहा है, अगर सिर्फ लेबर वो आदमी दे, लेबर दूसरे की रहेगी, मटेरियल आप लाओगे, 180 से 210 रुपये पर स्क्वायर फीट इस समय चल रहा है रेट।
तो उससे होगा क्या, उससे आपको इंजीनियर से नपवा लेना है आपकी स्लैब कितनी होने वाली है, उस हिसाब से पहले ही रेट फिक्स हो जाएगा कि इसका दो से तीन लाख रुपए बनेगा लेबर का, बाकी मटेरियल आप ला के दो खुद पे। बस आपको जब लेबर कॉन्ट्रैक्टर हायर करो तो क्वालिटी पे ध्यान रखना, यहाँ भी एक से दो लाख रुपए आपका बच रहा है। और एग्रीमेंट जरूर कर लेना जब भी लेबर कॉन्ट्रैक्टर लो, नहीं तो बीच में वो घूम जाते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। देखो, और घर की कंस्ट्रक्शन में अगर कॉस्ट डिक्रीज करनी है तो आप क्या करो, जैसे मैंने कहा डुप्लेक्स बना रहे हो, पहली स्टोरी नीचे वाली स्टोरी में लाल ईंट यूज करनी है, क्ले ब्रिक जिसे हम बोलते हैं, वो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दूसरी स्टोरी में क्या करो, डुप्लेक्स में दूसरी स्टोरी में डबल एसी ब्लॉक यूज करो। एक तो लोड कम होगा, सरिया कम लगेगा। जब लोड कम है, नीचे कॉलम इंजीनियर आपको अच्छे से डिजाइन करके देगा क्योंकि ऊपर लोड कम होने वाला है। एक सरिया हमारा बचा, दूसरा डबल एसी ब्लॉक में लेबर लगान, जब लेबर करती है उसको जो लगवाती है, वॉल बनाती है, वहां हमारी लेबर कम लगती है एज कंपेयर टू जब ब्रिक की वॉल बनाई जाती है, तो लेबर भी कम लग रही है। प्लास्टर की थिकनेस कम होती है क्योंकि प्लेन सरफेस होता है, उधर अगर आप छह से सात एम एम प्लास्टर भी चढ़ाओगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो डबल एसी ब्लॉक यूज करो, बहुत पैसा बचता है। मतलब ब्रिक वर्क और डबल एसी ब्लॉक में अगर प्राइस कंपैरिजन करें, आपका एक क्यूबिक मीटर में भी दो से तीन हजार रुपये बच जाएगा, तो इसमें भी आपका खर्चा बचता है। आपको ये चीज ध्यान देनी है। जब भी किचन डिजाइन करवाओ, एल्यूमिनियम यूज करो उसमें, क्योंकि अगर किचन आप प्रॉपर बोर्ड शोर्ड सब कुछ लगाओगे, एक से दो लाख रुपया लग जाता है। एल्यूमिनियम की किचन बनाती हो, देखने में बहुत सुंदर दिखती है, मैं बोलता हूँ वुडन से भी अच्छी, अच्छी दिखती है, क्योंकि उसमें भी काफी कलर आ जाते हैं, तो उसमें भी आपका साठ से सत्तर हजार रुपये बच जाता है, ये चीज ध्यान रखना। और जब स्लैब की कंक्रीटिंग की जाती है तो वहां पे थिकनेस जो स्लैब की रखनी है छह इंच रखनी है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर ध्यान नहीं देता है, छह इंच की जगह सात इंच कर देगा, वहां तीस से चालीस हजार रुपये एक्स्ट्रा लग जाएगा। सर उसमें बहुत कंक्रीट बहुत महंगा है, एक एम क्यूब भी आपको पांच से छह हजार रुपये में पड़ेगा, तो अगर दो तीन एम क्यूब ज्यादा लग गया तो कहाँ खर्चा हमारा पहुंच गया। तो आपको क्या करना है, छह इंच उसको बोला मेरे को स्लैब छह इंच, तो छह इंच ही चाहिए, ये चीज ध्यान रखो। और अगर मैं कहूं घर की कंस्ट्रक्शन आपको कौन से मंथ में करवानी है तो पैसा बचेगा, तो मार्च और अप्रैल, अप्रैल जो है, ये इस समय जो मौसम है इस मौसम में करवाओ। इससे पहले एक पहले जो महीना रहता है इसमें करवाओगे फाउंडेशन वगैरह कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि शटरिंग सर्दियों में करवाओगे शटरिंग डिले होती है, दो तीन दिन बाद शटरिंग खुलेगी, उसका भी खर्चा लगता है। तो इस समय गर्मियों के मौसम में करवाओगे तो शटरिंग आपकी थोड़ी जल्दी खुल जाती है। इस समय पानी भी आपको अवेलेबल होगा। समर में अगर करवाओगे, जून जुलाई में काम स्टार्ट करवाओगे तो क्यूरिंग के लिए पानी नहीं मिलेगा, तो पानी का खर्चा पड़ेगा। तो एक मौसम होता है मार्च अप्रैल रखो, बहुत अच्छा मौसम, मौसम है, इसमें करवाओ। और आज ही प्लान करो घर की कंस्ट्रक्शन, अगर मैं बोल रहा हूँ आज प्लान करोगे तो अभी स्टार्ट हो जाएगा पूरा प्रोसीजर। पैसे रखो कलेक्ट, क्योंकि प्लान के साथ रखो कि आपको अगर हजार स्क्वायर फीट का घर बनाना है तो आपके जेब में मैं बोलता हूँ दस से बारह लाख रुपया कम से कम होना चाहिए। अगर कम है तो पूरा वैसे ही प्लान करो कि अभी हम प्लिंथ करवाएंगे फिर ये करेंगे, तो ये पूरी प्रोसेस करो, क्योंकि अगले साल भी कंस्ट्रक्शन रेट्स बढ़ने वाले हैं, बढ़ेंगे, तो आपको आज से ही प्लान करना पड़ेगा।
तो मेरे ख्याल में पंद्रह tips मैंने आपको बोली थी, तीस से चालीस tips आपको मैंने दे दी। ऐसी ही और ज़्यादा tips हैं, वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है। अगर आप चाहते हो कि और तीस tips बताऊं घर की कंस्ट्रक्शन डिक्रीज करने में, मैं और ले आऊंगा। बस आपको कमेंट करना है। पचास कमेंट जिस दिन होंगे दूसरा पार्ट आ जाएगा जिसमें हम और ज़्यादा घर की construction cost डिक्रीज कर देते हैं। तीन से चार लाख रुपए बोला था, लेकिन आप इसमें पाँच से छः लाख रुपए बचा सकते हो अगर ये चीज़ें फॉलो करोगे तो। अभी मैं लेता हूँ अलविदा, लेकिन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।